हेलो एंड वेलकम, मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं sports fact. Indian Premier League को दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग माना जाता है। इस क्रिकेट लीग में मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च होते हैं, करोड़ों रुपए की बरसात होती है और इसकी जो शान और शौकत है वो हर अगले सीजन से बढ़ते ही चले जाती है। इस सीजन मेगा ऑक्शंस हुए हैं, दो नई टीम शामिल हुई है और जो ये IPL है ये और भी बड़ा होता चला जा रहा है। इस इसके जो पूरे जो पूरा टूर्नामेंट है इसकी जो शौकत है, जो शान और शौकत है उसमें और इजाफा देखने को मिल रहा है। दो नई टीमों के साथ कुल 10 टीमें हो गई हैं और अब 10 टीमें इस सुनहरी ट्रॉफी के लिए आपस में भिड़ते नजर आएंगी। जो बीसीसीआई है वो ये पूरा ऑर्गेनाइज कराती है Indian Premier League को और इसका डायरेक्शन देते हैं Indian Premier League के गवर्निंग काउंसिल। बीसीसीआई के जो सेक्रेटरी हैं जय शाह ने Indian Premier League को लेके अपना फ्यूचर प्लान बनाया है। बीसीसीआई का फ्यूचर प्लान बताया है कि क्या अगले पांच सालों में IPL के साथ होने वाला है। वो सारी अपडेट्स हम आपके सामने लाने वाले हैं। आप बिल्कुल अपनी जो है तैयार हो जाइए क्योंकि कुछ शॉकिंग फैक्ट्स हम आपके सामने लेकर आने वाले हैं। देखिए, IPL ऑलरेडी लगभग जो है दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग है, ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। ये 6 से 8 बिलियन डॉलर का जो पूरा होता है, ये पूरा टूर्नामेंट होता है और उसमें करोड़ों रुपए की बरसात होते दिखती है। जो दो नई टीमें आई हैं जिसमें से लखनऊ की टीम 7000 करोड़ रुपए से ज्यादा रुपए में खरीदी गई है, जो फ्रेंचाइजी है, बड़े बड़े जो बिलियनर्स हैं, बड़े बड़े जो कंपनी के मालिक हैं, वो इसके पीछे लगे थे। कई बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज भी लगे हुए थे, लेकिन जो बड़े बिलियनर्स हैं उनके सामने वो नहीं टिक पाए। तो लखनऊ और गुजरात की जो फ्रेंचाइजी है इसने लगभग बीसीसीआई को साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए कमा कर दिए हैं। सिर्फ ये दो फ्रेंचाइजी बेचकर बीसीसीआई ने साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए कमाए हैं। तो ये तो हो गए इन फ्रेंचाइजी की बात। इसके अलावा जो media rights होते हैं बीसीसीआई उसको बहुत ज्यादा महंगे में बेचती है। अब तक के जो है IPL के media rights जो हैं वो स्टार के पास थे। जो डिजिटल और टीवी दोनों की जो media rights है वो स्टार इंडिया के पास थे। जो हॉटस्टार है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म देखता था और जो टीवी में है वो स्टार इंडिया देखता था। ये जो media rights है ये इनका जो सेल हुआ था ये ये हुआ था 2018 से 2022 तक के लिए, पांच साल के लिए, हर पांच साल जो है ये चेंज होता है। तो 2018 में लगभग साढ़े सोलह हजार करोड़ रुपए में स्टार इंडिया ने Amazon और ये सारी कंपनियों के साथ जंग लड़के, सोनी भी थी उसमें इन्वॉल्व, तो उनसे बिडिंग वॉर करके साढ़े सोलह हजार करोड़ रुपए में IPL के राइट्स खरीदे थे। अब 2022 में जो है ये जो है जो पीरियड है पांच साल का, ये खत्म होने वाला है और फिर 2023 से फिर 2028 तक के मीडिया राइट्स के दोबारा ऑक्शन टेंडर्स बीसीसीआई जारी करने वाली है। ये जो है बीसीसीआई के जो सेक्रेटरी हैं जय शाह, उन्होंने सामने रखा है। बीसीसीआई के सेक्रेटरी जय शाह का ये अंदाजा है, ये मानना है कि लगभग इन पूरे सालों में IPL बीसीसीआई को पचास हजार करोड़ रुपए कमा कर देगा। जी हां दोस्तों, पचास हजार करोड़ रुपए, मतलब IPL की जो ये पूरा टूर्नामेंट है ये मिलियन डॉलर लीग से बिलियन डॉलर लीग बन जाएगी। मतलब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इन पांच पांच सालों में पचास हजार करोड़ रुपए कमाने का प्लान है बीसीसीआई का IPL के थ्रू। आपको हमने बताया कि जैसे जो फ्रेंचाइजी है वो कितने में बिकती है, मीडिया राइट्स जो 2018 में साढ़े सोलह हजार करोड़ रुपए में बिके थे, अब सोचिए कि 2022 में जब और भी ज्यादा कंपटीशन है और भी ज्यादा चीजें जो है टफ होते जा रही हैं, तो उसकी बोली और कितने में लगेगी। इसके अलावा जो हर साल जो सीजन कमा के देता है हर IPL सीजन बीसीसीआई को, वो कमाई भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये सब मिला के अगले पांच सालों में जो है IPL बीसीसीआई को पचास हजार करोड़ रुपए लगभग कमा के देगा। इसमें हर सीजन की कमाई भी है। इसके अलावा इसके अलावा जो और जो एड्स होते हैं, जो टाइटल स्पॉन्सरशिप होता है, इन सब के जो इन्वॉल्वमेंट है वो सब भी इंक्लूडेड है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो IPL है इसका ग्रोथ दिन ब दिन कितना बड़ा होते जा रहा है, दिन ब दिन कितना बढ़ते जा रहा है। ये जो टेंडर होने वाले हैं अगले पांच सालों के लिए मीडिया राइट्स के, ये बस अब से कुछ ही एक दो, एक से दो हफ्तों में जो है शुरू हो जाएंगे और फिर आपको जल्द ही पता चल जाएगा कि जो नए मीडिया राइट्स हैं वो कितने में बिकने वाले हैं। अगर आपको ये हमारी अपडेट अच्छी लगी हो तो please like this video, channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और प्लीज बेल आइकन को जरूर दबाएं।